नमस्कार, मैं कुणाल, आप सभी का संस्कृति आईएएस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। चीन की दीवार तो आप लोग बहुत लंबे समय से पढ़ते, जानते, समझते रहे हैं और एक बड़ा चर्चा का विषय रहा है, लेकिन आज की हमारी वीडियो चीन की दीवार नहीं बल्कि अमेरिका की महान दीवार से संबंधित है, जिससे संबंधित इनिशिएटिव लिया था पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने, लेकिन अब उस विरासत को आगे बढ़ाने का जिम्मेदारी उठा ली है वर्तमान में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने। उन्होंने स्टेटमेंट दिया है कि अब इस तरफ काम तेजी से आगे बढ़ाया जाएगा। तो यही हमारी आज की चर्चा का विषय है कि क्यों फिलहाल दुनिया में अमेरिका की महान दीवार की चर्चा हो रही है। तो देखिए, अभी हाल ही में घटना हुई है और उन्होंने साफ साफ कहा है कि मैक्सिको की पूरी सीमा पर यह दीवार तैयार करेंगे। मामला वर्ष 2017 में चर्चाओं में बहुत अधिक आया था, जिस समय डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि यह दीवार बनाई जानी चाहिए और पूरी मैक्सिको की सीमा पर बननी चाहिए, क्योंकि अवैध प्रवासी यहाँ से बहुत अधिक संख्या में आते हैं, जो हमारी एकता अखंडता के लिए संकट का विषय है, जिसको नियंत्रित किया जाना बहुत अधिक ज़रूरी है। तो यही हमारी आज का मामला है सारा। तो देखिए, वर्ष 2021 में जिस समय डोनाल्ड ट्रंप के बाद में जो जो बाइडेन है वो राष्ट्रपति बन गए थे, तो इन्होंने गद्दी संभालते हुए शुरुआत में साफ-साफ कह दिया था कि यह इस दीवार का निर्माण नहीं कराएंगे। इन्होंने इनडायरेक्टली कहा था, इन्होंने यह कहा था कि हमारे देश के जो टैक्स पेयर हैं, अब हम नहीं चाहते कि उनका पैसा दीवार बनाने में लगे, जो कि ज़रूरी नहीं है। तो लेकिन अब फिलहाल इनको भी यही ज़रूरत महसूस हुई है, जिस वजह से इन्होंने भी उसी तरफ रुख किया है, क्योंकि यह यहाँ पर एक अवरोधक संरचना का काम करती है, जिससे कि इसकी सीमाओं को सुरक्षा मिलती है, साथ-साथ देश की सुरक्षा भी बनी रहती है। ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर बड़ी संख्या में मैक्सिको से लोग स्थानांतरित होते हैं और दीवार नहीं थी तो बहुत ही ज़्यादा वो बेरोक टोक तरीके से आ सकते थे, लेकिन पिछली कई दशकों से यहाँ पर लगातार प्रयास हो रहे हैं कि स्थिति को सुधारा जाए। जैसे कि एक शताब्दी का समय लगभग हम मानते हैं कि बीत गया और अलग-अलग अमेरिकी राष्ट्रपति यहाँ पर आ करके उन्होंने अलग-अलग तरह के प्रयास किए। जैसे कि एक लंबा समय बीत गया जब अलग-अलग राष्ट्रपति शुरुआत में यहाँ पर बेड़े लगाने का काम करते थे। शुरुआत में कोशिश की गई कि बेड़े लगा दिए जाए जिससे कि वह रुके, बट बेड़ों से वह नहीं रुके और उसके बावजूद भी किसी ना किसी तरह से वे लोग आते जाते रहे और उन बेड़ों को खंडित करते रहे। तो इसी वजह से वर्ष 2017 में सारा निर्णय जो था वह मुख्य रूप से राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने लिया था। इससे पहले की स्थिति हम 1904 में देखते हैं कि 1904 में भी इस तरफ संज्ञान लिया गया था अमेरिका के द्वारा और घुड़सवार सीमा प्रहरियों की नियुक्ति की गई थी। सैनिक की तरह ही थे ये। इनका मुख्य दायित्व यही था कि आप सीमा पर रहेंगे और वहां से अवैध प्रवासन को रोकेंगे। तो यह अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रहे थे, बट हर जगह इतनी लंबी सीमा पर सबका रहना संभव नहीं था। तो अब वही मामला सारा आगे बढ़ रहा है और जो दीवार बनते बनते रुक गई थी बीच में, अब फिर एक बार उसका कार्यक्रम आगे बढ़ाया जाएगा। अमेरिका और मैक्सिको की सीमा की अगर हम बात करें तो देखिए, यह दोनों देश आपस में 3145 किलोमीटर लंबी सीमा को साझा करते हैं। हालांकि यह जो सीमा है बहुत ज़्यादा बड़ी है, बट अब हम देखेंगे कि इस पूरी सीमा पर एक लंबी दीवार तैयार हो जाएगी जल्द ही।
ठीक है, तो देखिए अब ये जो स्थिति है हम देखते हैं कि अमेरिका में बहुत ही ज़्यादा गंभीर बनी हुई है। एक रिपोर्ट है अमेरिका में माइग्रेशन पॉलिसी इंस्टीट्यूट वॉशिंगटन की, यह बताती है कि हर वर्ष लगभग 11 मिलियन लोग अवैध प्रवासी के रूप में बिना किसी कारण के या अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए मैक्सिको से अमेरिका में आ जाते हैं। हालांकि अवैध प्रवासियों की जो समस्या है अमूमन हर उस देश को फेस करनी पड़ती है जो किसी ना किसी देश के साथ सीमा साझा करता है। भारत भी इस प्रकार की समस्या से बहुत अधिक परेशान है। हम देखते हैं कि म्यांमार की तरफ से, बांग्लादेश की तरफ से, नेपाल की तरफ से बहुत अधिक मात्रा में लोग हमारी तरफ आते हैं। जैसे कि नेपाल को तो हम लोग एक्सेप्ट कर चुके हैं, हमारे बीच में कोई ऐसा खास बॉर्डर नहीं है, लेकिन बाकी जगहों से हम देखते हैं कि यह समस्या लगातार भारत में चिंता का विषय बनी ही हुई है। ठीक है, अमेरिका में प्रवेश करने के लिए ये लोग क्या करते हैं, कोलंबिया और पनामा की तरफ से आना पसंद करते हैं। यहाँ पर एक जगह है, गहरा जंगल है जिसको डेरियन गैप कहा जाता है। ये लोग यहाँ से गुजरते हुए आते हैं और फिर जब एक बार अमेरिका में घुस जाते हैं तो वहाँ से वापस नहीं जाते। देखिए, किसी दूसरे देश से जो लोग आते हैं ना, इस प्रकार वो दो तरह के होते हैं। एक को हम लोग कहते हैं कि अवैध प्रवासी है, दूसरा जो होता है वह शरणार्थी होता है। शरणार्थियों की स्थिति में हम लोग थोड़ा सा उदार हो जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि इनके देश में कोई बड़ी समस्या है, भुखमरी है, खाना पीना नहीं मिल रहा है या राजनीतिक अव्यवस्था हो गई है, तो अपने जीवन की सुरक्षा के लिए दूसरे देश में घुस गए, तो मजबूरी थी तो उनको हम लोग उसे शरणार्थी कहते हैं कि शरण लेने के लिए आया है व्यक्ति। लेकिन अवैध प्रवासी मतलब है कि बिना किसी परमिशन के आप घुस गए तारों के नीचे से और आकर देश में रहना शुरू हो गए। और भारत की जो पूर्वी सीमा है वह इससे बहुत ज़्यादा प्रभावित है। यह आज तक का मामला बना हुआ है हमारे लगातार। तो देखिए, ऐसी ही समस्या से अमेरिका भी प्रभावित है। अगर किसी देश में अवैध प्रवासियों की समस्या देखें तो कई चिंताएं खड़ी हो जाती हैं, जैसे कि भारत में भी है, अमेरिका में भी सेम यही समस्याएं देखने को मिल रही हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा उत्पन्न होता है, दूसरे देश से कोई व्यक्ति आ रहा है, किस लिए आ रहा है हमें नहीं पता। आतंकवादी घटनाएं भी तो हमने देखी है ना, हमारा इतिहास गवाह है। तो इस प्रकार की घटना दोबारा ना हो तो देशों को लिए जिम्मेदारी बढ़ जाती है कि वह इस तरफ संज्ञान ले और अधिक सटीक और महत्वपूर्ण निर्णय लें। हितों में टकराव हो जाता है, नए लोग आते हैं, वो अपनी मनमानी चाहते हैं, वो चाहते हैं कि उनकी मंशाएं पूरी हो, उनकी मांग पूरी हो, लेकिन स्थानीय लोगों को जो अधिकार मिले हैं वो थोड़े अलग रहते हैं, उनका थोड़ा सा प्रभुत्व रहता है क्षेत्र पर और वो अपने अधिकारों के लिए लड़ते हैं फिर उस स्थिति में। तो नई प्रजाति, नए लोग और स्थानीय लोगों के बीच में फिर संघर्ष आ जाता है हितों का, जो कि फिर राजनीतिक अव्यवस्था, सामाजिक अव्यवस्था उत्पन्न करता है। तो इसी कारण से क्या होता है कि देश में उग्रवाद की समस्या बढ़ने की संभावना भी खड़ी हो जाती है। मानव तस्करी इस दौरान बहुत होती है। हमने देखा है कि जब किसी प्रकार से एक देश से दूसरे देश लोग अवैध प्रवासी के रूप में आते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है, जिसमें महिलाओं की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ी है। तो जो भी देश इस तरफ संज्ञान लेगा वह हमेशा कोशिश करेगा कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग को रोका जाए, ना तो दूसरे देश से हमारे देश में हो, ना ही हमारे देश से दूसरे देश में हो। साथ साथ कानून व्यवस्था में किसी प्रकार की गड़बड़ी ना हो, जिस वजह से इस तरफ संज्ञान लेना बहुत अधिक ज़रूरी हो जाता है। जैसे कि मानचित्र आप लोग देख रहे हैं कि भारत का आप लोग की स्क्रीन पर है, तो देखिए यहाँ पर हम लोग काफ़ी अधिक संवेदनशील हैं, है ना।
बांग्लादेश के साथ में बहुत बार हुआ है ऐसा, पाकिस्तान से भी हुआ है ऐसा। ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान से नहीं हुआ, पाकिस्तान में हम लोगों ने देखा है कि जब जब हिंदू लोगों को परेशान किया गया, अभी वर्ष 2019 का अधिनियम इस वजह से बहुत अधिक चर्चाओं में आया था नागरिकता वाला, जब हमने कहा था कि पाकिस्तान या किसी और देश से, जैसे कि बांग्लादेश से, हम लोगों ने कहा था कि छः समुदायों को हम लोग भारत में परमिशन देंगे रहने की जो आए हैं, लेकिन मुस्लिम समुदाय जो रहेगा उसको हम लोग परमिशन नहीं देंगे क्योंकि दोनों ही देश मुस्लिम हैं, ठीक है ना। तो ये सभी देश जो हैं यह मुस्लिम है, तो इन लोगों को, मुस्लिम लोगों को शरण देनी चाहिए। लेकिन इसके अलावा हिंदू, पारसी, सिख, जैन, ईसाई, बौद्ध, इन सभी लोगों के लिए व्यवस्था हम लोग भारत में कर देंगे और उनको नागरिकता देंगे। तो हमारी सीमाएं भी बहुत अधिक संवेदनशील है और बहुत अधिक सुरक्षा के निर्णय भारत सरकार इस तरफ लेती रहती है, ठीक है। तो इससे जो प्रश्न बन सकता है वह इस प्रकार का एक प्रश्न आप लोगों के सामने एग्जाम में आ सकता है जिसका आपको आंसर देना रहेगा। तो मुझे भी आप लोग कमेंट कर दीजिए अपना आंसर, देखते हैं कितने लोगों का आंसर सही आया। तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, जितनी भी महत्वपूर्ण बातें थी हम लोगों ने आपके साझा कर ली है। हालांकि अभी आप लोग यह भी चाहेंगे कि मैं इसको आपको आंसर बता दूं, तो देखिए यह इस प्रश्न का आंसर है। मुझे बताइए कितने लोगों का आंसर सही रहा। फिर एक बार जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में, कुछ नई बातें करेंगे, ऐसी आपको नई नई जानकारियाँ आपके साथ साझा करते रहेंगे। Thank you so much.